What about 55? 55 यार मैं स्पॉट मार्केट में जाता हूं और मैं कहता हूं भाई मुझे शेयर्स खरीदने हैं, वो कहता है सर पचपन रुपए का मिलेगा। बड़ी कोशिश करी 55, और मुझे इसने ऑफर दी हुई है पचास रुपए में। मैं पागल हूं जो ओपन मार्केट से खरीदूंगा, मैं जाऊंगा डेरिवेटिव मार्केट में और वहां से जाके जो मेरा एग्रीमेंट है उसको एग्रीमेंट दिखाऊंगा और कहूंगा ये ले सर, अब आपने कहा था पचास, अब ये शेयर्स हो गए पचपन के, मुझे ये शेयर्स खरीदने। वो कहेगा ठीक है आप खरीद लें, जो भी डिफरेंशियल आएगा हम आपको पे करेंगे, that is five rupees, that is five rupees. अब इस ऑप्शन को अवेल करने के लिए आपने कमीशन कितना दिया डजेंट मैटर, वो पांच था, वो चार था, वो तीन था, वो छह था, वो आठ था, ये आपका इशू नहीं है, वो it has gone, it is pass, it is irrelevant for decision making. Suppose वो बोले हमने प्रीमियम दिया हुआ पांच और ये है पचपन, तो सर पांच रुपए तो बच रहे हैं और पांच रुपए का कमीशन भी गया है, प्रीमियम भी गया है, प्रीमियम हैज गॉन। अगर ये तुम एग्जीक्यूट नहीं करोगे तो पांच रुपए जो आ रहे थे तुम्हारे पास वो नहीं आएंगे, ये जो गए थे ये जा चुके हैं। तुम अपने ऑप्शन को एक्सरसाइज करो या ना करो, एक्सरसाइज करो या ना करो, ये जो कमीशन है, ये जो प्रीमियम है जो तुमने इसको दिया, it has gone, it has gone. तो ऑप्शन प्रीमियम डिसीजन मेकिंग में कभी भी कंसीडर नहीं होता because it's a past cost. हाँ, रिपोर्टिंग के लिए हो सकता है कि आपने क्या डील करी, पचपन रुपए की चीज थी, पचास में मिली, पांच का फायदा हुआ, पांच लेट से प्रीमियम चला गया, तो आप कहा हो प्रॉफिटेबिलिटी के हिसाब से जीरो पे हो। लेकिन अगर आप ये एग्जीक्यूट ना करते तो आप माइनस फाइव में चले जाते। क्या आया क्या गया, नथिंग, और कमीशन पांच रुपए। वो कहते ना, ना खाया ना पिया बर्तन तोड़ा, ऐसे कुछ था, चार आने बारह आने पता नहीं क्या आठ आने, तो वो वाली गेम यहां पर फिट होगी। तो ऑप्शन, ऑप्शन प्रीमियम जो आपने दिया डेरिवेटिव मार्केट्स को, वो इस डिसीजन में हमारे लिए यूजलेस है कि हम इस डिसीजन को एग्जीक्यूट करें या ना करें, बिल्कुल मैटर नहीं करता। नो डाउट वो एक एग्जिस्ट करता है, वो एक एक्सपेंस है, और वो प्रॉफिट में जब आप दिखाएंगे तो वो जाहिर है माइनस हो जाएगा as a deduction. What about sixty? Simple सा आंसर है यस। <clears throat> जब आपके शेयर्स की प्राइस ओपन मार्केट में, कैश मार्केट में, स्पॉट मार्केट में, गली के हर कोने में 45, 40, 35, 30 रुपए चल रही है, लेस देन 50 है, लेस देन 50 है, इन that case आप क्या उस ऑप्शन को अवेल करोगे, एक्सरसाइज करोगे? बिल्कुल भी नहीं करोगे। क्या आप इसके पास जाओगे? बिल्कुल भी नहीं जाओगे। अगर आप इसके पास नहीं जाओगे तो क्या ये आपको ऊपर केस करेगा, ये आपको तड़ियां देगा? हरगिज नहीं देगा, क्योंकि इसने प्रोवाइड किया है only right to purchase, not an obligation to purchase. तो क्या तुम इन हालात में इस ऑप्शन को अवेल करोगे, एक्सरसाइज करोगे? हरगिज नहीं। मिस्टर ए के पॉइंट ऑफ व्यू से समझिएगा। लेकिन जैसे प्राइस 50 को क्रॉस करती, वो 51 हो, 52 हो, 53 हो, 54 हो, 60 हो, यानी ओपन मार्केट में, स्पॉट मार्केट में, कैश मार्केट में ये शेयर्स तुम्हें 60 रुपए का मिल रहा है और ये तुम्हें वही शेयर्स 50 रुपए में दे रहा है, तुम्हें नेट गेन हो रहा है 10 रुपए का, ग्रॉस गेन 10 रुपए का तुम्हें गेन हो रहा है। यार कमीशन जो दे दिया सो दे दिया। 4 महीने के बाद अगर तुम यही शेयर्स 50 की जगह तुम्हें वो 60 में मिल रहा है तो बेहतर है ना इसके पास जाओ और इससे बोलो सर आपने कहा था 50, ये रहा आपका ऑप्शन, लिहाजा अब आप मुझे ये मार्केट से चीज 60 रुपए की मिल रही है, आप मुझे 10 रुपए जो डिफरेंशियल अमाउंट है वो पे करें, आप उस 10 रुपए में 50 मिलाकर कहीं से भी ले लें। What about mister, अच्छा पहले उसके बाद अब 50 की बात करते हैं। यार अगर एक शेयर्स मार्केट में भी 50 का है और इधर भी 50 का है, तो सारा खेल किसका है? डिफरेंशियल अमाउंट का। आप 50 रुपए आप मार्केट है और स्ट्राइक प्राइस भी 50 है और मार्केट प्राइस भी 50 है, स्ट्राइक प्राइस भी 50 है और मार्केट प्राइस भी 50 है, तो डिफरेंशियल तो कुछ भी नहीं है। तो ये किसी भी अमाउंट के लिए आपके लिए जो है रिस्पॉन्सिबल ही नहीं है। तो फिर क्या ये आप इसके पास जाओगे? क्यों जाओगे? कोई डिफरेंशियल हो तो लेने जाओगे ना, वो डिफरेंशियल ही नहीं हो रहा, तो इन that case ये ऑप्शन फिर जाहिर है ये एग्रीमेंट आपका लैप्स हो जाएगा, आप उस ऑप्शन को अवेल नहीं करोगे।
दो लफ्ज मैं यूज कर रहा हूं, एक्सरसाइजिंग द ऑप्शन और lapse of the option. Simple, सादा है, यानी अगर वो आपको सूट करता है, वो आपके लिए बेहतर है, वो आपके लिए फेवरेबल है, तो आप उस ऑप्शन को अवेल करोगे। That availing of option is called exercising the option. Exercising the option, उस अपॉर्चुनिटी को अवेल करोगे, you will exercise the option. On the other hand, अगर ये वाली सिचुएशन हो जाए जहां डिफरेंशियल आ ही नहीं रहा, नेगेटिव डिफरेंशियल तो है ही नहीं, क्यों? Because you have only right, not an obligation. तो जब तुम्हारे पास राइट है तो तुम नुकसान में तो जाओगे ही नहीं, और अगर जीरो भी है तब भी तुम एग्रीमेंट नहीं करोगे, तब भी तुम इसके पास नहीं जाओगे, तब भी तुम अपने ऑप्शन को एक्सरसाइज नहीं करोगे, उस ऑप्शन को अवेल करने की जरूरत ही नहीं पड़ेगी। You are not obligation, you have not obligation. तो जब आप अपने ऑप्शन को एक्सरसाइज नहीं कर रहे तो उसको हम कहते हैं options has lapsed, L A P S E D. Lapse का मतलब है वो बेकार हो गया, अब वो ऑप्शन रहा नहीं, फाड़ के फेंक दें आप। Is that clear? अब आते हैं, चलते हैं आगे मिस्टर बी की तरफ। मिस्टर बी जो है, मिस्टर बी वो बेचना चाह रहा है, खरीदना नहीं चाह रहा। एक और है, परचेजिंग में इंटरेस्ट है, परचेज करना चाहता है शेयर्स। बी जो है वो सेल करना चाहता है, याद रखिएगा। अब मिस्टर बी जो है उसके पास जो शेयर्स हैं वो मार्केट में बेचना चाहता है। जब वो मार्केट में जाता है तो वो शेयर्स मार्केट में लेट से चालीस रुपए के बिक रहे हैं, चालीस, फोर्टी रुपीज के। अब अगर उसके पास दस हजार शेयर्स है तो उसको तो चार लाख मिलेंगे। तो उसने फौरन उसको याद आया, मैंने एक ऑप्शन अवेल किया हुआ था, मैंने एक एग्रीमेंट किया था बुरे वक्त के लिए। वो फौरन इधर जाएगा और उससे कहेगा, सर आपने मुझे वादा किया था कि मैं आपके ये शेयर्स पचास रुपए में बिकवाऊंगा, लिहाजा मार्केट में जाता हूं, ओपन मार्केट में ये तो चालीस का है। उसने कहा ठीक है, आपका डिफरेंशियल, डिफरेंशियल कितना आ रहा है, दस रुपए, ये ले आप भेज दें मार्केट में, ये डिफरेंशियल आपका अमाउंट हो गया दस। क्या आप उस, ये मिस्टर बी अब क्या एग्जीक्यूट करेगा? Answer is yes. क्या वो ऑप्शन एक्सरसाइज करेगा? यस। चालीस रुपए का शेयर पूरे कराची में बिक रहा है और कोई आपको कहता है मुझे तुम दे दो पचास रुपए, तो जाहिर है तुम्हें इससे अच्छी ऑफर क्या मिलेगी। वो कहता है ठीक है, मैंने जिम्मेदारी ली थी, I have, I have an obligation, मैं आपको देता हूं दस रुपए, आप टेंशन क्यों ले रहे हैं? अगर प्राइस पूरे कराची प्राइस है, मार्केट प्राइस है पचास और सॉरी पैंतालीस और स्ट्राइक प्राइस है फोर्टी फाइव, तो मैं मार्केट में बेचूं तो मुझे फोर्टी फाइव मिलेंगे। मैंने कहा ठीक है, मैं इसके पास जाता हूं, वो कहता है ठीक, आपको मार्केट क्या चल रही फोर्टी फाइव, पांच का डिफरेंशियल हम देंगे, आप इसे फोर्टी फाइव में बेचें, पांच की गारंटी हमारी है। तो क्या आप इस ऑप्शन को अवेल करेंगे, क्या इस ऑप्शन को एक्सरसाइज करेंगे? Answer is yes. Third is यहां पर नो, क्योंकि डिफरेंशियल ही नहीं है, डिफरेंशियल ही नहीं है, डिफरेंशियल ही नहीं है। जब पचास की चीज मार्केट में पचास की बिक रही है तो क्या जरूरत है आपको इसको याद करने की? लीव it, फाड़ के फेंक दो कागज, वो एग्रीमेंट हटा दो। आपको तो उस पर टेंशन हो जब आपको पता हो कुछ आपको प्लस मिलेगा। आप इसके पास जाते हो, कहते हो सर मेरी आपकी डील पचास में है और मार्केट क्या दे रही है पचास, तो फिर क्यों आया भाई मेरे पास अपना मुंह लेके? क्या आप इस ऑप्शन को एक्सरसाइज करेंगे? Definitely no. इधर कॉमन सेंस मेरा ख्याल है समझ गए होंगे, नो। अगर पूरा Karachi open market, spot market, cash market में आपसे लोग पचपन रुपए में खरीद रहे हैं, अब आप टेंशन में थोड़ी आओगे। टेंशन में आओगे तो इसको याद करोगे, टेंशन में आओगे तो इसको याद करोगे। यहां तो तुम्हारे खुशी का समय है। पचास वाली चीज जो तुम सोच के बैठे थे आज मार्केट में पचपन और साठ की हो चुकी है, तो क्या तुम ऑप्शन को एक्सरसाइज करोगे? क्या तुम इसके पास आओगे? क्या ये तुम्हें पे करेगा? किस बात के पे करेगा? ऑलरेडी तुम्हारी पचास की जगह तुम्हें गारंटी दी हुई थी पचास की, चीजें मार्केट में बिक रही है पचपन, साठ, पैंसठ, सत्तर की। क्या तुम ऑप्शन को एक्सरसाइज करोगे? No. Is that clear? I hope आपको ये बात छोटी सी समझ आ रही होगी। अब कब हमने यस करना है, कब हमने नो करना है, कब ऑप्शन को एक्सरसाइज करना है। If you are a purchaser, if you are interested to purchase from derivative market, तो फिर आप डेरिवेटिव मार्केट को के पास जाएंगे बाद में। वो जो आपका फ्यूचर एग्रीमेंट है, पहले आप रिसर्च करेंगे कि स्पॉट मार्केट में, कैश मार्केट में, गली के हर कोने में क्या प्राइस चल रही है। बिल्कुल ऑपोजिट है, जब आप परचेज करोगे तो आपकी थिंकिंग अलग होगी, जब आप सेल करोगे तो आपकी थिंकिंग अलग होगी। Is that clear? अब मैं यहां पर कुछ टर्म्स इंट्रोड्यूस कर रहा हूं, पहले उसको सुनेंगे फिर डिटेल में पढ़ेंगे। ये जो मिस्टर ए है, मिस्टर ए और मिस्टर बी है, इसको हम नाम देते हैं, इनको हम नाम देते हैं ऑप्शन होल्डर्स।
ये दोनों कौन है? ऑप्शन होल्डर्स। और जो डेरिवेटिव मार्केट है ये कौन है? इसको नाम देते हैं ऑप्शन राइटर। पहले तो इसको समझिएगा, ऑप्शन होल्डर चाहे तुम्हारे पास, यानी होल्डर और राइटर में फर्क क्या है? अगर सिर्फ तुम्हारे पास right to sell, right to purchase है, right to sell, right to purchase है, if you are not, you have no obligation to purchase, no obligation to sell, आपके ऊपर कोई ऑब्लिगेशन नहीं है। You have only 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 right to purchase, right to sell, चाहे खरीदने का ऑप्शन हो या बेचने का ऑप्शन हो, यू आर ऑप्शन होल्डर, आप इसको होल्ड करते हो। लेकिन अगर आपके पास ऑब्लिगेशन है और सारा गेम किसके ऊपर डिपेंड कर रहा है? इन दोनों के ऊपर। अगर इन्होंने अपने OPTIONS को एक्सरसाइज किया तो फिर ये बाउंड हो जाएगा, ये बाउंड हो जाएगा, इस पे ऑब्लिगेशन क्रिएट हो जाएगी, उसको हम नाम देते हैं ऑप्शन राइटर। एक लफ्ज होल्डर के लिए right to exercise, right to exercise, right to lapse. तेरे पास सिर्फ राइट है, ए तुम्हारे पास सिर्फ राइट है, बी तुम्हारे पास सिर्फ राइट है, नो ऑब्लिगेशन। लेकिन derivative markets, that is option writer, option writer, option writer, option writer, जो ऑप्शन राइटर होता है उसके पास राइट नहीं है, रिस्पॉन्सिबिलिटी है। उसके पास राइट नहीं है, ऑब्लिगेशन है। He is bound to perform, he is bound to perform. ये क्यों बाउंड है? इस बाउंड के पीछे खेल है प्रीमियम का। Option premium, option premium, upfront payment है। आगे हालात तीन महीने बाद क्या हो, पहले आप ये प्रीमियम जमा कराएं, अब आ जाए हमारे साथ, ये ऑप्शन अवेल करें, ये ऑप्शन आपके पास आ गया, अब इसको आप चाहें तो जब वक्त आए एग्जीक्यूट करें, वक्त ना आए तो एग्जीक्यूट ना करें। समझ आ गई बात? I hope मेरी बात समझ रहे होंगे। ये जो ऑप्शन होल्डर है मिस्टर ए, <clears throat> मिस्टर ए जो ऑप्शन होल्डर है, मिस्टर ए जो ऑप्शन होल्डर है, इसको हम नाम देते हैं कॉल ऑप्शन।
कॉल ऑप्शन क्या चीज है? परचेज जो तुम्हारे पास, when you have a option to purchase, when you have a right to purchase, option to purchase, right to purchase, तो उस ऑप्शन होल्डर को हम नाम देते हैं कॉल ऑप्शन। और he has a right to sell, तो इसको हम नाम देते हैं put option. Put option, call option जब आपके पास राइट टू परचेज हो, राइट टू परचेज हो, call option right to purchase, put option right to sell, call option right to purchase, put option right to sell. Is that clear? मेरी बात समझ रहे हैं आप लोग? प्लीज आगे और आगे चलते हैं। तीन टर्म्स है, तीन टर्म्स, तीन टर्म्स, और वो तीन टर्म्स क्या है जरा समझिएगा प्लीज। तीन टर्म्स क्या है? एक लफ्ज है इन द मनी, इसको मैं शॉर्ट में कहूँगा आईटीएम, आउट द मनी। इसको मैं शॉर्ट में कहूँगा ओटीएम और एट द मनी, इसको मैं शॉर्ट में कहता हूँ ATM. ITM, OTM, ATM, in the money, at the money और आउट द मनी। पहले इन और आउट को समझते हैं। जब हम कहते हैं ना यार एक चीज हमारे फेवर में होती है तो हम क्या कहते हैं? यस I am इन। और जब हमारे फेवर में नहीं है तो मैं क्या कहूँगा लफ्ज? I am out, sorry भाई, मैं इस मामले में इंटरफेयर नहीं करना, मैं इसमें हिस्सेदार नहीं हूँ, मैं इसमें पार्टिसिपेट नहीं करना चाहता। In the money, when you are in, in the money, when you are out, out the money, मतलब मैं इस डील का हिस्सा हूँ, मैं इस डील का हिस्सा नहीं हूँ। सादा लफ्जों में in the money, yes I am here, I am ready. In the money क्या चीज हो गया लफ्ज? Yes. Out the money, no. In the money, yes. Out the money, no. और at the money I am indifferent. मैं इधर भी हूँ, मैं उधर भी हूँ, मेरे लिए दोनों राय मुकद्दम है। मेरे हिसाब से ए भी सही कह रहा है, बी भी सही कह रहा है। भाई एक तरफ हो जाए यार, या तो तू वही वाली बात है, या तो आप विद अस और अगेंस्ट अस, ये वाली खेल है। ये दो एक्सट्रीम है। ये कह रहे नहीं यार, ना मैं विद हूँ ना मैं अगेंस्ट हूँ, I am indifferent, that is called at the money.
जब आप ऑप्शन होल्डर हैं, ऑप्शन होल्डर हैं, चाहे आप मिस्टर ए हैं तो भी आप ऑप्शन होल्डर हैं, आप मिस्टर बी हैं तो भी आप ऑप्शन होल्डर हैं। अगर आप मिस्टर ए हैं तो आपके ऑप्शन को हम नाम दे रहे हैं कॉल ऑप्शन होल्डर हैं। अगर आप मिस्टर बी हैं तो आप पुट ऑप्शन होल्डर हैं, पुट ऑप्शन होल्डर हैं, पुट ऑप्शन होल्डर हैं। आप कॉल ऑप्शन होल्डर हैं या पुट ऑप्शन होल्डर हैं, आपके पास ऑप्शन है फॉर से टू से यस और नो, यस और नो, यस और नो। आप यस कब करोगे, यस कब करोगे जरा बताइए मुझे? जब वो, वो आपका ऑप्शन, वो एग्रीमेंट आपके फेवर में जाएगा। आप नो कब करोगे? जब आपको उससे कोई फायदा ही नहीं होगा।